यह संयोग ही है कि आज जब हम कोरोना संकट पर बात कर रहे हैं तब देश के स्वास्त इतियास का एक बहुत अहम आउसर भी है दो दिन बाद 25 सितंबर को आयुश्वान भारत प्रधान मत्री जन आरोगिय योजना को दो साल पूरे हो जाएंगे सिर्फ दो साल के भीतर ही इस योजना के तहट सवा करोड से अधिक गरीब मरीजों को मुप्त इलाज मिल चुका है मैं आज इस कारकम के माद्यम से आयुश्वान भारत योजना के माद्यम से गरीबों की सेवा करने वाले सभी डॉक्टरों मेडिकर स्टाप की भी विशेश प्रसमसा करता हूँ सात्यों आज की हमारी इस चर्चा के दोरां अनेक ऐसी बातें सामने आई हैं जिनसे आगे की रणदिती के लिए रास्ता और अधिक स्पष्ट होता है अब जैसे देश में हमारे साथ सो से अधिक जिले हैं लेकिन जो आकड़े बहुत बड़े बड़े भय हैं और चिंता कराते हैं देश को वो सिर्फ साथ जिले हैं साथ सो से अधिक जिलों में से सिर्फ साथ जिले हैं और वो भी साथ राज्यों में हैं अगर हम इन साथ जिलों पर बल दें क्या मैं आप सभी आधरने मुख्यमंत्रीजी से सुझाव दे सकता हूं क्या माली जाब एक साथ दिन का कारगम बनाएं और डेली एक गंटा दें और वर्चुली उस डिस्टिक के जो ब्लॉक है हर दिन एक डिस्टिक में से एक या ब्लॉक कहें तहसिल कहें या तालूका कहें जो भी आपके राज में नाम हो हर दिन एक जिले के एक या दो तहसिल और आपके यहां जितने भी हैं उन सबसे सीधी पूस्ताज करें तहसिल के लोगों से सीधी बाच करें सीधा मालदर्शन करें और ये साथ दिन तक लगातार चला करके सभी ब्लॉक लिवल तक अगर सीधी मुख्यमंत्री बर्चुल कांफरेंस करें तो जुरूर नीचे बात पहुंचाने में एक सीरियसनेस लाने में सिंसेरेटिश लाने में बहुत मदद हो सकती है ये सही है कि भारत में संक्रमन के मामले में लगातार भृत्वी हो रही है और इसलिए कुछ ऐसे प्रवगों की जरूरत है लेकिन आज हम हर रोच ये भी सही है कि 10 लाग से ज़्यादा टेस्ट भी कर रहे हैं और ठीक होने वालों की संक्याभी तेज़ी से बढ़ रहा है अनेक राज्यों में और राज्यों के भीतर स्थानिय स्थर पर भी कहीं नए नए प्रयोग हुए हैं बेस प्रक्टिस देखने को मिल रही है हमें इन अनुभवों को जादा से जादा सीखना होगा उन अनुभवों को पोद्शाइद करना होगा और ऐसे सुखद अनुभव में करोणा के इलाज से जुड़ी जीन सुविदाओं का विकास हम सभी इन्हें मिलकर के किया है वो हमें करोणा से मुकाबले में बहुत मदद कर रही है अब हमें एक तरफ जहां कोरोना से जुड़े इन्फरस्ट्रक्टर को तो मजूद करना ही है जो हमारे हेल्थ से जुड़ा, ट्रैकिंग और ट्रेसिंग से जुड़ा नेट्वर्क है उनकी बहतर ट्रेनिंग भी सुनिस्टित करनी है आज ही कोरोना स्पेसिफिक इंफरस्ट्रक्टर के लिए स्टेट डिजास्टर रिस्पॉंस फण SDRF उसके इस्तिमाल पर भी एक एहम फैसला लिया गया है कई राज्यों ने इस बारे में आगर किया था अब ये ताई किया गया है कि SDRF की इस्तिमाल की लिमिट को 35 प्रतिशत से बढ़ा करके 50 प्रतिशत कर दिया जाए इस फैसले से राज्यों को कोरोना से मुकाबले के लिए और ज्यादा रासी उपलब्द हो सकेगी एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपसे करना चाहता हूँ प्रारंबिक कान में हमने जो लॉकडाउन किये उसका बहुत लाब मिला है दुनिया में भी उसको सरहा गया है लेकिन अब हमें माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर ही बल देना चाहिए जिससे करोना का प्रसार रोकने में मदद मिलेगी और बाकी जन जीवन और गतिविदियां भी सामाने तौर फेश चलेगी जो एक दो दीन के लोकल लोकडाउन होते हैं वो करोना से रोकने में कितना प्रभावी है हर राज्य को अपने स्तर पर इसका अवलोकन करना चाहिए कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस वज़े से आपके राज्य में आर्थिक गतिविदियां शुरूरों में दिक्कत हो रही है मेरा आग्रह है कि सभी राज्य इस बारे में गंबिरता से सोचे सात्यों प्रभावी टेस्टिंग, ट्रेसिंग, ट्रीट्मेंट, सर्विलन्स और स्पर्स्ट मेसेजिंग इसी पर हमें अपना फोकस और बढ़ाना होगा प्रभावी मेसेजिंग इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जादातर संक्रमन बीना लक्षन का है ऐसे में अफ़ाय उढ़ने लगती है, सामाने जन के मन्न में ये संदे उढ़ने लगता है कि कहीं टेस्टिंग तो खराब नहीं है, यहीं नहीं कई बार कुछ लोग संक्रमन की गंबीरता को कम आकने की गल्ती भी करते लगते हैं हमारे कैप्टन साहब ने कहा, तमाम अध्यन बताते हैं कि संक्रमन को रोकने में मास्क की भूमी का बहुत अधिक है, मास्क की आदट डालना बहुत मुश्किल जरूर है, लेकिन इसको रोज मर्रा के जीवन की एक अनिवार्यता, उसको बनाए बिना हम सार्थक प्रणाम नहीं मिल पाएंगे, और जैसे उद्दव जी ने बड़ा सिंपल चस्मे का उदान दिया, यही तरीके से सोचना पड़ेगा, सात्यों बीते अनुभवों से, तीसरी बात यह निकल कर आई है, कि एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच, सेवाओं और सामान की आवाजाही में, उस रुकावट से सामान्य नागरिक को अनावाशक परेशान होती है, इसमें जनजीवन भी प्रभावित होता है, और आजी विकापर भी असर पड़ता है, मुझे बताया गया है कि ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, लेकिन राज्यों के बीच तानमेल बना रहना ज्यादा जरूरी है, ताकि जीवन रक्षक ऑक्सीजन के आवा गमन में कोई रुकावट ना आए, लगातार मॉनिटरिंग से सप्लाई चेन को बनाये रखने में मदद मिलेगी, ऐसे विश्यों पर हमें अफ्वाओं से भी सत्रक रहना चाहिए, कभी-कभी इसका फाइदा ब्लैक मार्केट वाले भी उठाते रहते हैं, साथियों भारत में मुश्किल समय में भी पूरे विश्व में जीवन रक्षक दवाओं की आपूर्ती सुनिश्चित की हैं, ऐसे में एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच दवाईयां आसानी से पहुँचें, यह हमें समने मिलकर के ही देखना होगा, साथियों, संयम, संवेधना, संवाथ और संयोग की जो प्रतिवर्द्धिता इस कोरणा काल में देश ने दिखाई हैं, उसको हमें और आगे जारी रखना है, संक्रमन के विरूत लड़ाई के साथ साथ, अब आर्थिक मोर्चे पर भी हमें पूरी ताकत से आगे बढ़ना है, हमारे साजा प्रयास जरूर सफन होंगे, और इसी कामना के साथ, आज आपने विस्तार से जो बाते बताई हैं, उसमें कुछ करणी ये बाते हैं, जो बारत सरकार की टीम भी यहां सारे विश्यों को नोट कर रही हैं, उसमें जो आवश्यक हैं, उसको जितना त्वरा से लागू किया जा सके करने का प्रयास होगा, और हम इस परिस्तिती को अपने राज में और इन साथ जिलों में बहुत तेजी से हम परिस्तिती को पलटेंगे, मैं आपको बहुत बहुत शुक्वामनाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवार।